सो आज हम पढ़ने वाले हैं इंडियन इकोनॉमी के सेक्टर्स के बारे में, ठीक है, या जिसको Hindi में बोला जाता है भारतीय अर्थव्यवस्था के क्षेत्र, ठीक है। तो हमारे इनको हमने तीन हिस्सों में बांटा है। जो हमारे सेक्टर्स हैं उनको हमने क्या बांटा है, तीन हिस्सों में बांटा है। फर्स्ट सेक्टर जो हमारा होता है उसको बोला जाता है प्राथमिक सेक्टर या प्राथमिक क्षेत्र या प्राइमरी सेक्टर, ठीक है। जो सेकंड होता है उसको बोला गया है सेकेंडरी सेक्टर या द्वितीय क्षेत्र, ठीक है। और जो थर्ड वाला है उसको क्या बोला गया है, टर्सरी सेक्टर या तृतीय क्षेत्र। अब इनको अगर मुझे समझाना हो तो मैं इस तरीके से समझाऊंगा कि मान लो एक एग्जांपल लेते हैं, ठीक है। मैं एग्जांपल लेता हूं एक टमाटो केचप का। किसका लेता हूं? टमाटो केचप का, ठीक है। तो टमाटो केचप बनाने के लिए सबसे पहले क्या चाहिए होता है? क्या
टमाटो।
चाहिए होता है? टमाटो चाहिए होता है, ठीक है। सबसे पहले क्या चाहिए होता है? टमाटो, ठीक है, टमाटो चाहिए होता है। टमाटर, ठीक है, टमाटर चाहिए होता है। फिर देखो तो प्राइमरी सेक्टर में क्या होता है कि हमारे जो ये टमाटर है इनका उत्पाद होता है। तो इनका उत्पाद कहाँ होता होगा? फैक्ट्री में होता है उत्पाद। वाह वाह,
मैन्युफैक्चरिंग होता है ना
ठीक है, हाँ। तो इनका जो उत्पाद होता है, इनका जो उत्पाद होता है वो कहाँ होता है? खेतों में होता है। कहाँ होता है? खेतों में, ठीक है, फील्ड्स में। जो एग्रीकल्चर फील्ड्स होते हैं या जो खेत होते हैं उनमें इनको उगाया जाता है, ठीक है। तो इनका उत्पादन कहाँ होगा? खेतों में होगा। फिर अब इन टमाटर को क्या करा जाएगा? उन खेतों में उगाया जाएगा, फिर उनको तोड़ लिया जाएगा और उसके बाद क्या करा जाएगा कि इन टमाटर को कहाँ भेजा जाएगा? फैक्ट्री में भेजा जाएगा। कहाँ भेजा जाएगा? फैक्ट्री में। कहाँ भेजा जाएगा? फैक्ट्री में, ठीक है। अब ये फैक्ट्री में भेजा जाएगा, ठीक है। फैक्ट्री में ये टमाटर जो होंगे इन टमाटर को प्रोसेस किया जाएगा। क्या करा जाएगा? प्रोसेस, ठीक है। प्लस फिर इसको क्या करा जाएगा? पैक किया जाएगा, ठीक है। क्या करा जाएगा? पैक किया जाएगा, ठीक है। और फिर इसको क्या करा जाएगा? बोतल में सील कर दिया जाएगा, है ना। बोतल में क्या कर दिया? सील किया। तो पहले खेत से हम टमाटर लाए, कहाँ लाए? फैक्ट्री में लेके आए, और फिर फैक्ट्री में क्या कर रहे हैं? प्रोसेस करेंगे, पैक करेंगे, फिर बोतल में डाल के उसको पैक कर देंगे, ठीक है। तो हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा? ये जो स्टेज है यहाँ पे क्या होगा? हमारा प्रोडक्ट, जो हमारा प्रोडक्ट है वो क्या हो जाएगा? रेडी हो जाएगा। जो हमने सामान तैयार किया है वो क्या हो जाएगा? रेडी हो जाएगा, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेज में उत्पादन मतलब प्रोडक्शन होता है। सेकंड स्टेज में उसको क्या करा जाता है? प्रोसेस किया जाता है। क्या किया जाता है? प्रोसेस किया जाता है, और उससे कोई नई चीज, उससे कोई नई चीज बनाई जाती है। तो हमारे पास सारे टमाटर थे, अब टमाटर का क्या बन गया? केचप बन गया, ठीक है। अब इस फैक्ट्री से इन केचप की बोतल्स को इन केचप्स की बोतल को क्या करा जाएगा? पैक करके कहां भेज दिया जाएगा? मार्केट में भेज दिया जाएगा। कहां भेजा जाएगा? मार्केट में, है ना। कहां भेजा जाएगा? मार्केट में, ठीक है, बाजारों में भेजा जाएगा। और फिर अब बाजारों में भेजा जाएगा, पर लोगों को पता भी तो चलना चाहिए मार्केट में एक टमाटो केचप आया है, पता भी चलना चाहिए ना। तो जो टर्शरी सेक्टर का काम होता है उसका काम क्या होता है? पहला तो होता है ट्रांसपोर्टेशन का। किसका होता है? ट्रांसपोर्टेशन, मतलब यातायात। जो हमारा टमाटो केचप यहाँ पे बना है उसको लेके कहाँ जाएंगे हम? कहाँ जाएंगे? फैक्ट्री से उनको निकाल के कहाँ लेके जाएंगे? मार्केट्स में, जो बाजार है, होलसेल मार्केट है। हाँ बोलो।
प्राइमरी से सेकेंडरी में होते हैं।
हाँ, यहां से यहां पे लेके आने का भी काम टर्शरी का होता है। मतलब मैंने बोला ना, ट्रांसपोर्टेशन रिलेटेड जितना भी काम होगा, ट्रांसपोर्टेशन रिलेटेड जितना भी काम होगा, चाहे वो प्राइमरी से सेकेंडरी में लेके आना, फार्म से फैक्ट्री लेके आना, या उसको फैक्ट्री से बाजारों में लेके आना, वो सारा काम कौन करेगा? टर्शरी सेक्टर करेगा, ठीक है। और साथ में टर्शरी सेक्टर का एक और काम होगा कि लोगों तक इस टोमेटो केचप के बारे में पहुंचाना, क्या कि हमारे इस कंपनी ने इस टोमेटो केचप को बनाया है, ठीक है, उसका प्रमोशन करना। क्या करना? उसका प्रमोशन करना, उसकी ब्रांड बिल्डिंग करना, एड चलाना, ठीक है, ताकि लोगों को पता चले कि मार्केट में ऐसा एक प्रोडक्ट भी आया है, ठीक है। तो ये पूरा प्रोसेस होता है प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी। अब फाइनली मैं कहना क्या चाहता हूं, ये कहना चाहता हूं कि प्राइमरी सेक्टर जो हमारा होता है उसमें हम चीजों का उत्पाद करते हैं, खेतों में उगाते हैं, या जो रॉ मटेरियल्स होता है जो हमें प्रोडक्ट के लिए चाहिए होता है, जैसे कि टमाटो केचप है, टमाटो केचप के लिए जो रॉ मटेरियल होगा टमाटो उनमें से एक होगा, उसके अलावा भी तो होगा, चीनी चाहिए होगी, उसके बाद ऑयल चाहिए होगा, और भी अलग अलग चीजें चाहिए होंगी ना टमाटो केचप को बनाने के लिए।
एग्रीकल्चर
तो जो रॉ मटेरियल है उसको बनाने का जो प्रोसेस होता है, मतलब उसको जो बनाते हैं, उगाते हैं, उनका जो प्रोडक्शन करते हैं, वो कहाँ करते हैं, किस स्टेज में करते हैं? प्राइमरी सेक्टर में, ठीक है। इसीलिए इसको बोला जाता है प्रोडक्शन सेक्टर भी बोला जाता है, क्योंकि एग्रीकल्चर सेक्टर भी बोला जा सकता है, क्योंकि जो रॉ मटेरियल होता है उनमें से most of the raw material कहाँ से आते हैं?
एग्रीकल्चर सेक्टर में होते हैं।
वो एग्रीकल्चर फील्ड से आते हैं। हाँ, अब देखो जो रॉ मटेरियल है वो थिंग्स टू थिंग्स वेरी करेंगे, चीजों से चीजें क्या करेंगी, वेरी। अगर कोई लोहे का चीज, कोई लोहे की अलमारी बन रही है तो उसका रॉ मटेरियल एग्रीकल्चर फील्ड से तो नहीं आएगा, क्योंकि लोहा पेड़ों पे नहीं उगता, वो तो जमीन के अंदर से निकला, तो वो कहाँ से आएगा? माइन से आएगा। तो जो प्राइमरी सेक्टर होगा उसके लिए कौन सा हो जाएगा? माइन हो जाएगा, ठीक है। तो प्राइमरी सेक्टर मेनली ये है जो हमें रॉ मटेरियल प्रोवाइड करता है, ठीक है। प्राइमरी सेक्टर क्या होता है? जो हमें रॉ मटेरियल प्रोवाइड करता है, ठीक है। अब जो रॉ मटेरियल हमें प्राइमरी सेक्टर से मिला है उसका जो प्रोसेस होगा, उस पर जो प्रोसेस किया जाएगा, उसको हीट किया जाएगा, उसके आगे और भी चीजें ऐड की जाएंगी और फिर उससे एक नया प्रोडक्ट फॉर्म किया जाएगा, उससे एक नई चीज बनाई जाएगी। वो किसमें आएगा? सेकेंडरी सेक्टर में। किसमें आएगा वो? सेकेंडरी सेक्टर में, ठीक है। सेकेंडरी सेक्टर में क्या करेंगे? नई चीज बनाएंगे, ठीक है। जो रॉ मटेरियल लिया है उसको, उससे क्या करेंगे हम? नई चीज बनाएंगे, प्रोसेस करेंगे, इसीलिए इसको क्या बोला जाता है? Secondary sector. इसको एक और चीज से बोला जाता है मैन्युफैक्चरिंग। क्या बोला जा सकता है? मैन्युफैक्चरिंग, ठीक है। मैन्युफैक्चरिंग मतलब तुम्हारा उद्योगीकरण, ठीक है, उद्योग जो होता है ना, उद्योग, उसी से, ठीक है। Next is tertiary sector. तो जो भी हमने बनाया उसको मार्केट तक भी तो पहुंचाना पड़ेगा, तभी तो उनका जो रेट है, उनका जो पैसे हमने जो उसमें लगाए वो मिल पाएंगे। तो उसको एक जगह से दूसरी जगह ले जाने का काम, या दुकानों में जाके उनको बेचने का काम, या दुकानों से आगे बेचने, जो ग्राहक है उनको बेचने का जो काम होगा वो कौन है? वो होगा टर्शरी सेक्टर का, ठीक है। तो यही तीन सेक्टर हमारे होते हैं इंडियन इकोनॉमी में। और एक और खास बात जो इसमें ऐड करना चाहूंगा, हमारे इंडिया में जो पॉपुलेशन है, मोस्ट ऑफ the population इस सेक्टर में है।
ये पहले थी, अब नहीं है।
जो 40%, अभी भी 40% जो पॉपुलेशन है वो प्राइमरी सेक्टर में है, ठीक है। बट इसका जो कंट्रीब्यूशन है, इसका जो कंट्रीब्यूशन मतलब ये जो पैसे देता है, ये सेक्टर जो पैसे देता है वो बहुत कम, सिर्फ 15% पैसे ही ये दे पाता है। मतलब 15% ही हमारे इकोनॉमी में कंट्रीब्यूट करता है। मतलब सोचो हमारी पॉपुलेशन के आधी पॉपुलेशन इस जॉब में लगी हुई है और इससे कितने कम पैसे बन रहे हैं। तो इस वजह से जब फार्मर्स होते हैं वो सुसाइड वगैरह करते हैं क्योंकि उनको अपनी मेहनत का फल नहीं मिलता और कई बार तो उनकी फसलें भी खराब हो जाती है। फिर आता है सेकेंडरी साइड। इसमें टोटल हमारी पॉपुलेशन का सिर्फ अभी 25% है, ठीक है, और ये अभी 30% हमारे इसमें कंट्रीब्यूट करता है। 30% क्या करता है? कंट्रीब्यूट करता है। तो कितना हो गया? 45। आप देखो टर्सरी सेक्टर जो है इसमें सबसे कम लोग हैं, ठीक है। इसमें कितने हैं? सिर्फ 10% लोग ही हैं जो इसमें हैं, ठीक है, 10-20% लोग ही हैं जो इसमें हैं। बट ये अराउंड कितना 55% हमारी इंडियन इकोनॉमी में कंट्रीब्यूट करता है। मतलब इससे सबसे ज्यादा हमारी जो इंडियन इकोनॉमी है वो सबसे ज्यादा चलती है, तो किस पे चलती है? Tertiary sector. इसका एक और नाम तुमने सुना होगा, इसको बोलते हैं सर्विसेज या सेवा, ठीक है, सेवा क्षेत्र, ठीक है। तो टर्सरी सेक्टर ये होता है।
तो इसमें सबसे कम लोग हैं, बट ये सबसे ज्यादा पैसे हमारे इंडियन इकोनॉमी में डालता है, ठीक है। जब भी एक कंट्री का डेवलपमेंट होता है तो वो पहले प्राइमरी जाता है, फिर प्राइमरी से सेकेंडरी जाता है, फिर सेकेंडरी से टर्सरी जाता है। बट हमारे इंडिया के केस में क्या हुआ कि सबसे पहले हम प्राइमरी गए, ठीक है, फिर प्राइमरी से डायरेक्टली हमने जंप किस पे कर ली, टर्सरी पे। इसे हमारा जैसे कि जो हमारा जो सेकेंडरी सेक्टर है, जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है, वो क्या हो गया, बिल्कुल कमजोर पड़ गया। क्यों कमजोर पड़ गया? क्योंकि हमने डायरेक्टली किस पे जंप कर ली, टर्सरी सेक्टर पे। हाँ, अब मैन्युफैक्चरिंग इंडिया में ही होता है, पहले नहीं होती थी। पहले हम बाहर से चीजों को आयात करते थे, इंपोर्ट करते थे, बट अब हम यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग। अब देखो जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की खास बात क्या है कि ये जो सेक्टर है ये सबसे ज्यादा लोगों को क्या दे सकता है, एम्प्लॉयमेंट दे सकता है, जॉब दे सकता है, ठीक है, ये सेक्टर। बट हमने इस पर ध्यान ही नहीं दिया, ठीक है, इस वजह से आज भी हमारे देश में अनएम्प्लॉयमेंट बनी हुई है। तो यही थे हमारे इंडियन इकोनॉमी के तीन सेक्टर। I hope आपको ये समझ में आए होंगे। अगर समझ में आए होंगे तो बस आज की क्लास यहीं खत्म करते हैं।